हाई गाइस वेलकम बैक तो दे चैनल चलो देखने कितरा प्रफिट बना आज आज बना वरण 8200 रुपीज लेकिन आपको थम्नेल दिखेगा टेरिबल एक्सवारी मैं रीजन बता तो हो क्यों यह क्लिक बेड बिलकुर नहीं है मैं क्लियर रीजन बताऊंगा क्यों मैं पॉइंट बोलूँगा जो आपके लिए बहुत हिल्फुल रहेगा चलो लेट्स टार्ट अगर आज अब्जव करोगे मार्केट गैप डाउन खुला है मैं शाहिए थर्ड या फॉर टाइम बोल रहा हूं जब भी ऐसा मार्केट एक रेज में फस जाता है और गैप डाउन को मैंने 43 700 का कॉल शॉट किया था आपको ओर्डर मुख दिखाता हूं यह देखिए 930 को मैंने 4 लोट 43 700 का कॉल शॉट किया था उसके बाद मार्केट यह वालिटिल्टी में मेरा स्टॉप लॉस खा लिया 40 पॉइंट का स्टॉप लॉस था तो 4000 का कुछ लॉस हुआ और इ इमोशन गॉट बेटर ऑफ में तुड़े उसके बाद मैंने गलती किया इमोशन में आके मैंने गलती किया आपको में दिखाता हूं अरूं 1010 को मैंने वापस सेम प्राइस मिल रहा था मैं वापस शॉट किया ठीक है अरूं मैं इधर कुछ शॉट किया अरूं 1010 के आसपस और जब मार्केट ऐसे उपर भाग रहा है मैं धर के बारे में निकल दिया मैं मैं जनरले ऐसे गलतीया करता नहीं हूं लेकिन क्या पता क्या हुआ आज में यह दो ट्रेड के बाद 6000 का लॉस है सर ठीक है उसके बाद मैं रूम के बाहर चले गया सर 15-20 मिनिट तक मैं रूम क कुछ नहीं हूं मेरे साथ भी गलतिया होती है लेकिन 20-minute break helped me a lot उसी 20-minute break की वैसे आज ही profit बना है सर नहीं तो बिल्कुल नहीं बनता सो जब भी आपको लग रहा है emotions के साथ trade कर रहे हो system बंद कर दो सर आप गलत दिशन लोगे उसके बाद मैंने लिए एकाट रेड आप अगर देखोगे इधर एक breakout हुआ है करेक्ट मार्केट ये breakout को सस्टेन ने कर पा रहे है इमेडियेटली सेलिंग आ रहे है इस इस साइन और breakout फेलियर तो मैंने आराउं 1125 के आपके आपको दिखाता हूं 1125 पर मैंने 400 वापास बेज़ा था और उसके बाद मार्केट अच्छे से मेरे direction में गया और मैं धीरे-ध 1000 परके करते हैं सर्थ फोड़ा पर फिंग पर निकाल दिया सर्थ विल्कुल करने मूड नहीं था क्योंकि गलती करनी के बावज़ूदी मार्केट में मेरे को 2007 का profit दिया सर तो मेरे को ट्रेल करना नहीं था मेरे को psychology spoil करने का नहीं था मैं profit book करके निकल गया सर अज अच्छा है market flow में निकल गया ऐसा तो बहुत एक्सपेरी की दिन क्या होते market ऐसे यूटर मारता है सर और जब ऐसा यूटर मारता है आपका पूरा profit लेके आता है सर बहुत बार हो चुका है मेरे साथ यह इसलिए ट्रेल कर रहे हैं कि बोड़ों बिल्कुल नहीं था जो मिला उसकी साथ निकल गया सर तो आपको पता रहना चाहिए कब कब निकलना चाहिए और कब होड़ करना चाहिए अब आते बेस्ट पाट अधे ट्रेड को अरण 230 के आसपास यह इदर मैंने 44,000 का कॉल बेचा था नेक्स्ट एक्सपारी का आपको मैं ओर्डर बुक दिखाता हूँ मैंने दो लॉट 44,000 का नेक्स्ट एक्सपारी का कॉल बेचा था यह मैं पोजिशन लेके जाने वाला था इनिशल मेरे स्टॉपलास 44,000 था उसके बाद जो मार्केट गीरा सर बाप क्योंकि बहुत दिन से मार्केट ऐसा टाइम पास कर रहा था आज पूरा कवर अप कर दिया सर तो इनिशल मेरे स्टॉपलास यहां था उसके बाद मार्केट ने अच्छा फॉल दिखाया और इस पॉइंट सर यह पाइंट के आसपास मेरे को 60% प्रॉफिट मिल गया है सर 60% डिके मिल गया है तो मैं क्यों होड करूंगा उस ट्रेड में मेरे को 10,000 का मैंजन प्रॉफिट था सर उसमें से 6500 का प्रॉफिट अभी मिल गया क्या बाकी की 3000 रुपे के लिए पूरा हाफता होड करूंगा क्या ट्रेड मेरे को पता ही जीरो होने वाला है यह दो दिन में लेकिन मैं 1&500 2,000 रुपी मार्जिन ब्लॉप क्यों करूं 3,000 रुपे के लिए उससे एच्छा मैं कोय और टेड ड्रूंद और एसे दे defines पास बहुत पैसा है मेरी मार्जिन ब्लॉप हो रहा है हना तो 60% profit मिल गया में निकल दिया सर, मैं कभी भी 0 होने का weight नहीं करूँगा, 60-70 profit निकल गया, निकल गया बस, कल आके वापस trade करूँगा, आज lucky day था सर, market ऐसे flow में निकल गया, जब मैं trade लिया, मेरा expectation था market था time pass करेगा, मैरे कुछ 380K मिलते रहे और मैं OTME हूँ, लेकिन जब आज ही मिल गया सर, एक गंटे के अंदर, तो अब क्यो रुको trade के अंदर, so I hope इस वीडियो के तुरू आप कुछ सीख पाए, मेरे गलतिया repeat नहीं परे, thank you for watching.